आज बनाते हैं सिर्फ दो आलू से पाँच मिनट में बनने वाला नाश्ता, जो बहुत ही टेस्टी बनता है। तो जिसे बनाने के लिए मैंने दो आलू को छिलके छोटे टुकड़ों में काट लिया है तो इसे मिक्सी के जार में डाल देंगे और उसके बाद साथ में ही डालना है एक दो हरी मिर्च। तो आप अपने हिसाब से मिर्च को डाल सकते हैं। एक अदरक का टुकड़ा डालेंगे। उसके बाद आधा कप पानी ऐड करेंगे और नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। अब आलू को बारीक पीस लेंगे, एक पेस्ट तैयार करना है। अब इसे एक बर्तन में निकाल देंगे। ये देखिए बारीक सा मैंने पेस्ट तैयार कर लिया है। अब इसमें डालेंगे आधा कप चावल का आटा। अगर आपके पास चावल का आटा ना हो तो इसके बदले में आप बेसन या सूजी का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब सारी चीज़ों को अच्छे से घोलना है। ये बैटर अभी काफ़ी ठीक हुआ है तो इसे बहुत पतला करेंगे। तो अब इसमें एक कप भर के पानी ऐड करेंगे। उसके बाद दोबारा से हम इसे मिला देंगे। इसका पतला सा घोल बनाना है, ज़्यादा गाढ़ा नहीं बनाना है। तो ये देखिए मैंने सारा घोल को तैयार कर लिया है। अब इसमें थोड़ी चीज़ें और ऐड करेंगे। तो मैंने बारीक एक प्याज को काट लिया था तो इसे डाल देंगे। साथ में ही कैरेट डालेंगे। कैरेट को मैंने ग्रेट कर लिया था। आप चाहो तो कैरेट को पतला पतला भी काट के डाल सकते हैं। उसके बाद बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। अब इसमें डालना है एक चम्मच चिली फ्लेक्स। आप चिली फ्लेक्स के बदले में हरी मिर्च का यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आधा चम्मच डालेंगे साबुत जीरा। तो नमक तो हमने पहले डाला हुआ है, तो अब सारे चीज़ों को हम अच्छे से घोल लेंगे, मिक्स करना है। तो ये बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब इसका हम डोसा तैयार करेंगे। तो डोसा बनाने के लिए मैंने तवे को गर्म करके रखा हुआ है। तो तवे में थोड़ा सा तेल लगा के इस तरीके से फैला देंगे, ज़्यादा ऑयल की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद इस तरह से बैटर को डालना है। कोई भी गिलास, कटोरी या आप कुछ भी ले सकते हैं और इस तरीके से फैला सकते हैं। तो अब इसे हम धीमे आंच पे दो से तीन मिनट तक पकने देंगे। तो उसके बाद जब ये सूख जाएगा, ऊपर से थोड़ा ऑयल लगा देंगे। आप ऑयल की जगह घी का यूज भी कर सकते हैं। सारे डोसे में इस तरीके से लगा देंगे। तो ये देखिए बहुत ही टेस्टी लग रहा है। इसे फोल्ड कर देंगे। आप चाहो तो इसको पलट के भी दोनों साइड पका सकते हैं। तो हमने काफ़ी देर तक इसे पकाया है तो ये अच्छे तरीके से पक चुका है। तो इसी तरीके से सारे डोसे तैयार करने हैं। तो बहुत ही आसान और टेस्टी रेसिपी बनके तैयार है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं।